हैलो दोस्तों, यूनिक कम्प्यूटर इस्ट्यूड में कम्प्यूटर एजुकेशन का यह 11th पार्ट है वीडियों को आन तक देखेगा, सस्क्राइब और सेयर और लाइक करना मत भूलिएगा इस वीडियों में हम बात करेंगे वर्डपेड के बारे में वर्डपेड माइक्रोसाफ्ट का अपना अप्लिकेशन है, जो इस्तिमाल किया जाता है रेजियूम में, या अप्लिकेशन, या लेटर, या कोई लिस्ट ब्राने में तो आज की इस वीडियों में हम आपको बताएंगे की वर्डपेड कैसी यूज किया जाता है तो चलिए सुरू करते यहाँ पर आप नचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको वर्डपेड मिल जाएगा आप अगर चाहें तो इसको उठा करके यहाँ पर रख सकते हैं जिससे बात में आपको Windows ऐसे Series में नहीं जाना पड़ेगा आप Menu पर क्लिक करेंगे और आपके सामने WordPad यहाँ पर आ जाएगा इस पर Double क्लिक करेंगे तो यह Open हो जाएगा तो इसमें आप Letters लिख सकते हैं, Resume बना सकते हैं, अपने Notes बना सकते हैं मतलब कि यह Notepad से थोड़ा Advance है इसमें आपको ज्यादा Options मिलते हैं तो पहले हम समझ लेते हैं कि WordPad में क्या होता है First यहाँ पर यह Title बार है, आप File का जो भी Name सेव करेंगे वो यहाँ पर Show होगा जैसे कि यह File है और इसको मैं सेव कर देता हूँ, इशान के नम से इशान, यहाँ पर Location में चूज कर लेता हूँ, कहाँ पर Save करनी है और Save पर क्लिक करेंगे, तो देखिए यहाँ पर इशान लिखा हुआ आ रहा है क्योंकि File का नाम है इशान, यहाँ पर यह Shortcuts है, यह Save के लिए, यह Undo और यह Redo यहाँ पर क्लिक करके आप और भी Shortcuts एड कर सकते हैं, जैसे के New, आप देखिए आपर यह New Shortcut आ गया, Open अब यहाँ पर यह Menu है, इसमें आपको तीन Menu दिये गए हैं, File, Home और View फाइल पर क्लिक करेंगे, तो आपके सामने File के Options आ जाएंगे, सबसे पहले है New, इसका Shortcut है Ctrl पिलस N, New पर क्लिक करके आपको यह New फाइल यहाँ बना सकते हैं, दूसरा है Open, इसका Shortcut है Ctrl पिलस O, इस पर क्लिक करके आप पहले से जो बनी हुई फाइल है, उसको Open कर सकते हैं, तिसरा है यहाँ पर Save है, इसका Shortcut है Ctrl पिलस S, Save पर क्लिक करके आप अपनी File को Save कर सकते हैं, दूसरा है यहाँ पर Save As, Save As पर क्लिक करके आप अपनी File को किसी Other Format में या फिक किसी दूसरे नाम से Save कर सकते हैं, जिसे कि यहाँ पर हमारी File है इशान के नाम से हम चाहते हैं, कि इसी फाइल को हम सेव करें सीड के नाम से तो हम सेव एज पर क्लिक करेंगे और यहां पर सीड टाइप कर देंगे और सेव पर क्लिक कर देंगे तो आप देखेंगे कि यहां पर यह फाइल अप सीड हो गई है हाला कि पहली वाली फाइल भी डिलिट नहीं हुई है वो भी यहा करते हैं Save As, इसके बाद यहाँ पर Print है, Print में आपको तीन Options मिलेंगे, इसमें एक है Print Preview, इस पर क्लिक करके आप देख सकते हैं कि आपकी जो फाइल Print होगी, वो कैसी होगी, और Print Preview में आपको बागी के दोनों Options भी मिल जाते हैं, Print पर क्लिक करके डारेक आप प्रिंट कर सकते हैं, और Page Setup पर क्लिक करके यहाँ से आप Page को Setup कर सकते हैं, सबसे पहले Size, आजकल ज्यायतर A4 चलता है तो A4 चूज कर लेंगे, और बाकी नीची हाप पर Portrait, Landiscape जो मैं पहले आपको बता चुका हूँ, Landiscape में आपका Page कुछ इस तरीके से Show होगा, जबकि Portrait में यह लंबाई में Show होगा और यहाँ पर Margin, Page के चारो तरफ जो थोड़ी सी जगा छोड़ी जाती है उसको बोलते हैं Margin, वो Margin आप यहाँ से घटा बढ़ा सकते हैं जितने आप यहाँ पर Numbers बढ़ाएंगे, उतनी ही Margin बढ़ेगी जैसे कि आगर आपको Left में 2 इंच की Margin रखनी है, तो आप यहाँ पर 2 टाइप कर देंगे तो देखिए Left में यहाँ पर 2 इंच की Margin हो चुकी है यहाँ पर इक Option है Page Setup का, Page Setup का Option आपको Print में भी मिल जाता है यहाँ अलग से भी मिलता है, इस पर किलिक करके आप अपने Page को यहाँ पर Setup कर सकते हैं दूसरा Menu है Home, Home में आपको यहाँ पर Shortcuts मिलते हैं, Cut Copy और Paste यह भी लगवाँ आपको सभी Programs में मिलते हैं, इसलिए इनको भी आपको एक बार ही समझ लेना है सबसे पहले है Cut, Cut पर किलिक करके आप किसी भी Text को यहाँ पर Cut कर सकते हैं जैसे कि यहाँ पर मैं कुछ Text टाइप कर लेता हूँ अब यह मेरे पास एक Text है, अगर मुझे इसे Cut करना है और दूसरी जगा पेस्ट करना है तो यहाँ मैं Cut पर किलिक करूँगा, यह Copy हो जाएगा और फिर मैं Paste पर किलिक करके इसको किसी दूसरी जगा पर Paste कर सकता हूँ दूसरा यहाँ पर है Copy, इसको मैं पूरे को Select करूँगा, Copy पर किलिक करूँगा, यह Copy हो जाएगा और फिर हम दूसरी जगह जाकर यहां paste पर किलिक करेंगे तो यह paste हो जाएगा cut और copy में फर्क होता है कि अगर आप किसी text को cut करते हैं तो उसमें वो एक जगह से बिलकुल गायब हो जाता है देखिए यहां से गायब हो गया अब हम किसी दूसरी जगह जाकर इसको paste करेंगे तो यह वहाँ पर आ जाएगा जबकि copy में ऐसा होता है कि एक text आप copy करते हैं तो वो वहाँ भी बाकी रहता है और दूसरी जगह भी आप उसको paste कर सकते हैं इसके बाद यहाँ पर आपको font की formatting मिलती है आप यहाँ पर अपने text को select करेंगे और यहाँ से जो चाहे वो font यहाँ से choose कर सकते हैं यहाँ पर बहुत सारे fonts होते हैं और इंटरनेट से download करके आप यहाँ और भी fonts इंस्टॉल कर सकते हैं जिसे के हमें comic sense चाहिए तो हम इस पर click करेंगे तो देखें यहाँ पर font comic sense में change हो गया इसी तरीके से यहाँ से आप size बढ़ा सकते हैं जिस text का भी आप size बढ़ाना चाहते हैं उसको आप choose करेंगे और यहाँ से आप size increase कर सकते हैं जिसे मुझे 22 चाहिए तो देखें 22 हो गया इसी तरीके से आप यहाँ से भी घटा बढ़ा सकते हैं अगर आप इस small a पर click करेंगे तो size छोटा होगा जबकि अगर आप इस big a पर click करेंगे तो size यहाँ पर increase होगा निचे आएंगे यहाँ पर B है B का मतलब होता है bold इस पर अगर आप click करेंगे तो आपका जो selected text है वो bold हो जाएगा यानि मोटा हो जाएगा text को select करके अगर आप इस पर दोबारा से click करेंगे तो आपका text फिर से पतला हो जाएगा bold करने के लिए आप हमेशा अपने text को select करेंगे जितना text आप bold करना चाहते हैं और उसके बाद B पर click करेंगे तो text bold हो जाएगा दूसरा option है यहाँ पर I, I का मतलब होता है italic, italic मतलब तेढ़ा तो अगर आपको यहाँ अपने text को टेढ़ा करना है, italic करना है तो आप अपने text को choose करेंगे जिसको आप italic करना चाहते हैं इसके बाद I पर click करेंगे तो आपका text यहाँ पर देखे italic हो गया, मतलब थोड़ा टेढ़ा हो गया यहाँ पर U है, U का मतलब होता है underline, मतलब अगर आप text के नीचे underline देना चाहते हैं तो आप उतने text को यहाँ पर choose करेंगे जितने के नीचे आप underline देना चाहते हैं choose करने के बाद यहाँ यह उपर click करेंगे तो text के नीचे एक underline आ जाएगी जो कि आपने कई articles में देखी होगी यहाँ पर यह ABC है, इसका मतलब होता है strike throw, इसका मतलब होता है कि आप text के बीच में line दे सकते हैं जैसे कि यहाँ पर हमें बीच में line देनी हैं तो हम इसको select करेंगे, ABC पर click करेंगे तो देखे text के बीच में line आ गई, इसका मतलब होता है कि इस text को cut कर दिया गया है अब यहाँ पर यह है sub script और यह है super script आपने देखा होगा जब हम कोई formula लगाते हैं तो formula में जैसे हम लिखते हैं h और उसके बाद हम लिखते है 2 तो 2 थोड़ा सा उपर होता है यहाँ पर मैं इसका size बढ़ा लेता हूँ ताकि आपको सही तरीके से show हो तो यहाँ पर आप देखें जब हम formula लिखते हैं तो 2 इस तरीके से नहीं लिखा होता तो हम क्या करेंगे यहाँ पर इस 2 को select करेंगे और यहाँ sub script पर click कर देंगे तो यह नीचे आ जाएगा अगर हम इसे उपर करना चाहते हैं तो हम इसको select करेंगे और यहाँ super script पर click करेंगे तो यह उपर आ जाएगा तो इस तरीके से जब हम कहीं पर formula लगाते हैं तो formula लगाने के लिए यहाँ पर sub script और super script यूज किया जाता है sub script में नीचे की तरफ जाता है और super script में यह उपर की तरफ आता है यहाँ से आप text का color change कर सकते हैं जैसे कि मुझे इस text का color change करना है तो यहाँ पर मैं एपर click करूँगा और इसमें काफी सारे colors दिये गए हैं इनमें से कोई एक color में choose कर लूँगा तो देखिए यहाँ पर इसका color change हो गया अब मैं चाहता हूँ कि इस line का भी color change करूँ लेकिन text का नहीं बलके इसके background का तो उसके लिए हम यहाँ pen पर click करेंगे और यहाँ से हम कोई भी एक color choose कर सकते हैं जैसे कि मैं yellow choose कर लेता हूँ तो अब आप देखिए इसका background color change हो गया यह जायतर वहाँ पर इस्तमाल के जाता है जहाँ पर आपको अपने text को highlight करना हो तो उसके लिए बस आप अपने text को select करेंगे इसके बाद अगर आपको text का color change करना है तो आप यहाँ से कर सकते हैं और अगर आपको background का color change करना है तो आप यहाँ से change कर सकते हैं इसके बाद यहाँ पर यह है paragraph के options, जिसमें आप paragraph की settings कर सकते हैं, यहाँ पर आप text को देखे, यह left side में है, अगर हम इसको बिल्कुल center में करना चाहते हैं, तो यहाँ center पर click करेंगे, पूरा text यहाँ center में हो जाएगा, अगर हम इसको right side में करना चाहते हैं, तो हम align text right पर click करे करेंगे, पूरा text justify हो जाएगा, justify का मतलब यह होगा, कि line जो यहाँ से शुरू हो रही है, और यहाँ पर end हो रही है, बिल्कुल बराबर होगी, इसके बाद यहाँ पर यह indent है, इसके जरीए आप किसी भी paragraph को left में या right में सरका सकते हैं, जैसे कि यह paragraph है, इसको हम सरकाना च चाहते हैं, तो select करेंगे, और यहाँ left वाले पर किलिक करेंगे, यह left में सरकता जाएगा, इसके बाद यहाँ पर यह है bullet, bullet में यहाँ पर dot है, साथ ही 123, ABC, ABC small है, जब हम कोई लिस्ट पनाते हैं, तो वहाँ पर हमे 123 या ABC इस तरीके से लिखना होता है, तो उसके लिए हम क् चाहते हैं, और यहाँ से कोई भी type की bullet हम दे सकते हैं, यह dot है, यहाँ पर यह 123 है, यह ABC small, ABC capital, तो यहाँ से हम इस तरीके से चूज करेंगे, तो आप देखिए, यहाँ पर यह list बन जा रही है, यहाँ पर यह paragraph में space देने के लिए इस्तमाल किया जाता है, जैसे कि यहाँ प परेग्राफ को यहाँ select करेंगे और paragraph में आएंगे, और यहाँ से choose कर लेंगे कितनी space हम देना चाहते हैं, अब यहाँ पर देखिए, काफि सारी space दे दी गई है, अगर हम space को remove करना चाहते हैं, तो इसको select करेंगे, paragraph में आएंगे, और यहाँ से हम 1, 1.15, 1.52, जो भी आप रखके इसके बाद इस वाले option को uncheck करेंगे, तो देखिए यहाँ पर से वो space गायब हो जाएगा, तो paragraph के बीच की space को आप यहाँ से add या remove कर सकते हैं, बाखी हाँ पर यह है picture का option, इसके जरीए आप अपने text में जो भी आप resume में बना रहे हैं, letter या कुछ भी आप बना रहे ह हूँ और मुझे एक photo डालना है, तो जहाँ पर भी photo आपको डालना है, वहाँ पर cursor रखेंगे, picture पर click करेंगे, यहाँ से picture पर click करेंगे, और आपकी computer में जहाँ पर भी picture रखी हुई है, उसको आप select कर लेंगे, यहाँ से मैं इस photo को select करके open करूंगा, तो आप देखिए यह यहाँ पर हमारे text में एक photo आ चुकी है, यहाँ से हम photo का size छोटा या बड़ा भी कर सकते हैं, इसकी बाद यहाँ पर है paint drawing, अगर आप कोई drawing बनाना चाहते हैं, तो यह तरीका तो यह है कि आप paint में जाए और वहाँ पर drawing बना लें, लेकिन अगर आपको अपने letter में या अप color fill कर देता हूँ red, इसकी बाद अगर हम यहाँ से paint को close करेंगे, तो देखिए जो drawing हमने बनाई है, वो यहाँ पर show होगी, तो इस तरीके से directly आप अपने wordpad की file में एक drawing डाल सकते हैं, अब आपको अगर किसी जगह पर date and time डालना है, तो आप cursor वहाँ रखेंगे, date and time पर click कर format में आपको date and time चाहिए, वो आप यहाँ से choose करेंगे और ok कर देंगे, आज की जो current date or time है, वो यहाँ पर show हो जाएगा, यहाँ पर find and replace है, find पर click करके तो आप find कर सकते हैं, जैसे के हमें find करना है, कि हमारी application में 95 किधर है, तो 95 टाइप करेंगे, find text पर click करेंगे, तो देखि type करेंगे, जैसे मैं find करना चाहता हूँ word को, और इसको में replace करना चाहता हूँ word के साथ, तो यहाँ पर word लिखेंगे, उसके बाद replace all पर click करेंगे, तो हमारी फाइल में जितने भी word थे, वो सब word में replace हो चुके हैं, तो यह सारे options है, MS word के, इसमें आप practice कीजिए, आपको इस सब ही functions की practice कर पाएंगे, यहाँ नीचे zoom है, इसके बारे में मैं आपको बता चुका हूँ, इस पर click करके zoom आप कम कर सकते हैं, और यहाँ इस पर click करके आप zoom को बढ़ा सकते हैं, यहाँ पर view है, view में आपको यही zoom और ruler का option मिलता है, यहाँ से आप ruler को show या hide कर सकते हैं, सब्सक्राइब की जाती है, तथा आप कैसे practice करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा, ताकि यूनिक कोचिंग में उपलब सभी भी SEO से समंदेद जानकारी आपको पहले प्राप्त हो सके,